हेलो एवरीवन, स्वागत है मेरी न्यू वीडियो में। और हाँ, आप सबको पता ही होगा कि करवा चौथ आने वाला है। ये तो इस टाइम मैं मीशो हॉल और करवा चौथ की ही वीडियोस बना रही हूँ। जैसे आप लोगों ने मेरी पहली करवा चौथ स्पेशल पहली बार व्रत किया तो क्या क्या आया आपके मायके से, उस वीडियो को प्यार दिया, उसी तरह इस वीडियो को भी प्यार दें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, करवा चौथ का त्यौहार बस कुछ ही दिनों में आने वाला है। और हाँ, यह पर्व सुहागिन महिलाओं के के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व है। करवा चौथ के दिन महिलाएं व्रत उपवास करती हैं और वर्ष भर करवा चौथ की प्रतीक्षा करती हैं। हिंदू धर्म की महिलाएं इस पर्व को बड़ी ही श्रद्धा भाव से करती हैं। दोस्तों, करवा चौथ के पर्व के आने से पहले ही इस पर्व की तैयारी शुरू हो जाती है। एक महीने पहले से ही सुहागिन महिलाएं साड़ी, चूड़ी, बिंदी, मेकअप का सामान आदि खरीदती हैं। लेकिन दोस्तों, करवा चौथ का व्रत पति की लंबी उम्र, उत्पत्ति और उत्तम स्वास्थ्य और अखंड सौभाग्य की कामना के साथ रखा जाता है। इसीलिए इस पर्व त्योहार के दिन इन पांच रंगों के कपड़े जरूर ही पहने। सुहागिन महिलाएं करवा चौथ के व्रत के लिए कपड़े लेते समय इन पांच रंगों के कपड़े जरूर लें और कुछ रंगों को भूलकर भी करवा चौथ के व्रत के लिए ना पहने। वैसे तो सभी रंग उच्च और सुंदर होते हैं, परंतु हमारे हिंदू धर्म शास्त्र व पारंपरिक रूप से कुछ रंगों को व्रत तीज त्योहारों में पहनना अति शुभ माना जाता है और कुछ रंगों को पहनने की सख्त मनाही होती है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि करवा चौथ व्रत के दिन किन पांच रंगों के कपड़े पहनना। पहला रंग है लाल रंग, जो कि लाल रंग बहुत ही सुख समृद्धि में सहायक होता है। लाल रंग के कपड़े पहनने पर महिलाएं बहुत ही सुंदर और आकर्षक लगती हैं। तो लाल रंग का कपड़ा लेने से पहले हमें बिल्कुल भी नहीं सोचना है। अगर आपको लाल रंग की साड़ी पसंद आ जाती है तो आप तुरंत ही ले सकती हैं, और अगर आपके पास लाल रंग की साड़ी नहीं है तो कोई बात नहीं, आपकी शादी की साड़ी हो या फिर आपकी शादी का लहंगा हो तो आप उसको भी आराम से पहन सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए दूसरा रंग जो कि है पीला रंग। पीला रंग बहुत ही शुभ रंग माना जाता है। पीला रंग व्रत या उपवास के दिन पहना जाता है।
रंग भगवान विष्णु का अत्यधिक प्रिय रंग है और ये रंग बहुत ही अच्छा रंग होता है जो कि आप इसे
यह रंग सुख और शांति वाला रंग है। इस रंग को पहनने से मन पूजा पाठ में अधिक लगता है, पहन सकती हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और आप इस पीले रंगों को बृहस्पति बृहस्पति को भी पहन सकती हैं। इससे हमारे घर में सुख और शांति का माहौल रहता है और ये रंग पहनने से हमारे पति की आयु भी बढ़ती है, उसका कार्य अधिक नौकरी में वृद्धि होती है। तो अगर आपके पास पीले रंग की साड़ी या सूट है कुछ भी तो आप पहन सकती हैं और पूजा पाठ में तो हमें पीला रंग ज़रूर ही पहनना चाहिए। पीला रंग पहनने से बहुत ही शुभ कार्य होते हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को अभी बता रही हूँ, पीला रंग बहुत ही शुभ होता है। तो भगवान विष्णु का प्रिय है, तो आप लोग अगर भगवान विष्णु की पूजा करते हैं तो पीला रंग ज़रूर पहने। तो पीला रंग पहनने से बहुत ही ज़्यादा सुख शांति बनी रहती, इसीलिए अब चलिए जो दूसरा रंग है उसकी बात करते हैं हम। तो दूसरा रंग होने वाला है हमारा हरा रंग, जो कि ये सामने साड़ी मैंने रखी हुई है हरे रंग की। तो अभी इसको मैं ओपन करके दिखाती हूँ। और ये हरा रंग जो है बहुत ही शुभ माना जाता है। हरा रंग भगवान शिव और माता पार्वती को अत्यधिक प्रिय है। हरा रंग पहनकर व्रत या उपवास करने से अखंड सुहाग का वरदान मिलता है और बहुत ही ज़्यादा माता गौरी और शंकर भगवान का प्रिय रंग है। आप लोगों को पता ही होगा कि भगवान विष्णु जैसे धतूरा करता है धतूरा, जो कि वो भी हरे रंग का है, तो उसी हिसाब से भगवान विष्णु को सबसे प्रिय रंग हरा ही था।
जैसे कि उनके सारे प्रिय फल हरे होते थे, जैसे कि उनका सबसे प्रिय फल
माता पार्वती भी इस रंग से बहुत प्रसन्न होती हैं, क्योंकि हम लोग ज़्यादातर पूजा में करवा चौथ की माता पार्वती की ही पूजा करते हैं, तो हमें हरा रंग भी सोच पहनने में बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए। हम लोग हरा रंग एकदम आराम से पहन सकते हैं और ये रंग पहनने से हमें अखंड सौभाग्य का वरदान देती हैं माता जी और शंकर भगवान भी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। अब चौ चौथे रंग की बात करते हैं तो वो रंग है गुलाबी रंग।
गुलाबी रंग मैंने आप लोगों के सामने रख दिया हुआ है।
तो जो कि ये मेरी साड़ी है मेरी शादी के टाइम की, तो ये मेरी शादी की टाइम की है, तो अब तो ये पुरानी हो गई है, लेकिन मैं इसे रीयूज़ करके पहन सकती हूँ। तो ये पिंक कलर पहनने से बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर लगता है, इसमें महिलाएँ बहुत ही सुंदर दिखती हैं। गुलाबी रंग पहनकर पूजा कर सकती हैं और बहुत ही सुंदर लगती हैं। तो ये साड़ी जो है आप मेरे पास पुरानी थी तो मैंने इसको भी इसी में दिखा दिया। इसका रीयूज़ करके मैंने लहंगा बनाया हुआ है, तो उसकी वीडियोस भी नीचे मिल जाएगी आप लोगों को। तो अगर आप लोगों को ये वीडियोस लहंगा वाली देखनी तो डिस्क्रिप्शन लिंक में है। और पांचवा रंग जो है वो है पांचवा रंग सुनहरा रंग। इस रंग को पहनने से बहुत ही अच्छा लगता है और सुनहरे रंग को आप पूजा व्रत त्यौहार पहन सकती हैं। सुनहरा रंग पीले रंग की तरह ही होता। इस रंग की तरह आपका भाग्य भी चमकता रहेगा। दोस्तों, इन पांचों रंगों में से कोई भी एक रंग आप ज़रूर पहने। इन रंगों को पहनने से सुख, सौभाग्य और अखंड सुहाग की वृद्धि होती है। करवा चौथ व्रत के दिन काला या सफ़ेद भूरा स्लेटी रंग भूलकर ना धारण करें। ये रंग शुभ नहीं होते, जिससे माता गौरी नाराज़ हो जाती हैं। दोस्तों, आपको ये हमारा वीडियोस कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक करें और कमेंट में राधे राधे ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ही ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। और आप लोगों को मैं इससे अच्छी अच्छी वीडियोस दूंगी, आप लोग मेरा सपोर्ट करिए। मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस बनाई हुई है, तो आप लोग चैनल पे जाके देखें। अगर वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करें और ही अच्छी वीडियोस मैं लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।